दोस्तों ये बात तो आप सबी जानते हैं कि बॉलिवुड डाक्टर शारुख खान के घर इस वक्त प्री दिवाली सेलिब्रेशन चल रहा है क्योंकि 26 दिनों तक क्रूज ड्रग मामले में आखरकार बॉम्बे हाई कूट ने सूपर स्टार के बेटे आरिन खान की जमानत याची का को एक्सेप्ट कर लिया 2 अक्टूबर 2020 की रात को आरिन खान को नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने मुंबे के क्रूज जहाज पर चापेमारी के बाद अरेस्ट किया था 28 अक्टूबर को जमानत मिलने के बाद फिलाल आरिन खान अपने घर मननत महुच चुके हैं इस वक्त खान परिवार में खुशी का महौल है इसके साथ ही आपको बता दे कि सुहाना खान जो इस वक्त न्यूयोक में थी अपने भाई से मिलने के लिए वापस मुंबई की तरफ आ गई है रिपोर्ट्स की माने तो शारुक खान और गौरी खान की तरफ से अब ऐसी कोई भी लापरवाही नहीं होगी जिसकी वज़ा से उनकी इज़त पर दुबारा से कोई आचाए जैसा कि अब जानते हैं कि आरेन खान के जेल में रहने के तौरान शारुक और गौरी काफी परेशान थे ऐसे में कई रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि अब जब आरेन खान जेल से बाहर आ गए है तो Star Parents शारू खान और गौरी ने अपने बेटे आरिन के सुरक्षा के लिए कड़े कदम उठाने की पहल की है रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि शारू खान और गौरी ने आरिन के लिए तीन सक्त कदम उठाये है आरेंग खान के जिल से बाहर आने के बाद शारुख खान और गौरी खान ने कुछ ऐसे रूल्स बनाए है आरेंग के लिए जिसे उन्हें फॉलो करना ही होगा सबसे पहले स्टार पेरेंट्स ने ये डिसाइट किया है कि आरेंग को उनसे जुड़ी कोई भी मीडिया कवरेस से बचाया जाएगा जो पहले उनके मामले में हो चुका है या फिर हो रहा है वो आरेन को पिछले कुछ हफतों में मीडिया में उनके बारे में कही गई या लिखी गई हर बास से हैरान नहीं करना चाहते हैं दूसरा रूल ये होगा कि आरेन खान की कंप्री पर नज़र रखनी होगी शारू खान और गौरी सोशल मीडिया पर उनके दोस्तों या फिर उनके फोन के जरिये मिलने वाले कोई भी कॉन्टाक्ट्स करने पर कड़ी नज़र रखेंगे वो नहीं चाहते हैं कि आरेन खान ऐसे लोगों के साथ रहे जो उनके लिए छोटी से छोडी मुसीवत भी खड़ी कर सकते हैं यानि कि शारू खान और गौरी की तरफ से आरेन खान पर कड़ी नज़र रखी जाएगी इसके साथ ही किन दोस्तों से वो मिलते हैं किन दोस्तों से वो बात करते हैं और कौन लोग उनसे मिलने के लिए घर पर आते हैं इस बात की खबर खुद शारू खान और गौरी खान ही रखेंगे आखिर में शारुख और गौरी ने ये फैसला किया है कि वो हालिया टाइम में आरेन को सारवजनिक उपस्तिसी से दूर रखेंगे यानि कि वो कोई भी ऐसा पबलिक फंक्शन अटाइन नहीं करेंगे कोई भी ऐसी पबलिक एंदरिंग में नहीं जाएंगे जहां पर कि लोग उनसे सवाल करें या फिर उन्हें किसी भी तरीके से हरास करने की कोशिश करें बागी माता पिता की तरह ही शारुखानर गौरी भी आरेन के जिल से वापस आने के बाद कोई चीज़े बहतर हो इसके पूरी कोशिश कर रहे हैं